Hello guys, this is Vinay और आप देख रहे हैं PiFi Learning. इस लेक्चर के अंदर हम लोग पढ़ेंगे कि आपका लूप एनालिसिस क्या होता है। तो यहां से आपका स्टार्ट करते हैं लूप एनालिसिस। फर्स्ट है, यहां से आपका क्या स्टार्ट करेंगे, लूप एनालिसिस। ठीक है, लूप एनालिसिस में पढ़ने के लिए आपके पास में दो आपके ऑप्शन है। देखो, कई जगह आपको बुक में लिखा मिलता है या कई जगह आपको देखने को मिलता है कि लूप एनालिसिस या फिर आपका बोलते हैं मैश एनालिसिस। तो सबसे पहले what is the difference between mesh and loop. तो सबसे पहले हम इसमें देखेंगे मैश और लूप के बीच में डिफरेंस क्या है। तो देखो, मैश आपका क्या होता है, what is mesh. Mesh का अंदर, मैश का मतलब होता है आपका कि आपका एक क्लोज्ड सर्किट, क्लोज्ड पाथ, ठीक है, एक क्लोज्ड पाथ जिसके अंदर कोई दूसरा मैश नहीं आ सकता। ठीक है, एक क्लोज्ड पाथ, एक क्लोज्ड सर्किट, एक closed circuit which does not contain, which does not contain, contain any other, any other, any other mesh, जिसके अंदर कोई दूसरा मैश नहीं हो सकता। ठीक है, उसको आपका बोलते हैं मैश। और लूप आपका किसको बोलते हैं, जिसके अंदर आपका कोई दूसरा भी आ, आ, लूप आपका बन सकता है। तो नेक्स्ट आपका लिखेंगे इसमें लूप। तो लूप आपका क्या होता है, what is loop? A closed, a closed, a closed circuit which may contain, which may contain, जिसके अंदर हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, which may contain any other, any other loop. So this is the basic difference between mesh and loop. यानी कि मैश के अंदर कोई दूसरा मैश नहीं हो सकता है, यानी कि कोई दूसरा आपका क्लोज्ड पाथ आपका नहीं आ, बन सकता, और लूप के अंदर आपका कोई दूसरा लूप बन सकता है। So this is the basic difference between mesh and loop. अब इसके अंदर जब भी आपकी लूप एनालिसिस के बारे में हम पढ़ेंगे तो आपके दिमाग में एक क्वेश्चन, एक सबसे इंपॉर्टेंट आपकी चीज आती है, that is KVL. तो इसके अंदर आपका क्या आएगा, यहाँ पे आपका आएगा KVL, यानी कि किरचॉफ्स, किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ। ठीक है, इसने दो लॉ आपके दिए किरचॉफ्स लॉ के बारे में जाने जाते हैं। जो पहला लॉ आपका है KVL, इसको बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में आपका क्या, इसको बोलते हैं आपका KVL, और एक आपका क्या है, एक आपका होता है केसीएल। ठीक है, तो केसीएल आपका तब पढ़ेंगे जब आपका आएगा कौन सा एनालिसिस, नोडल एनालिसिस। ठीक है, तो यहां से आपका पहले हम लूप एनालिसिस पढ़ रहे हैं, तो अब हम यहां पे KVL के बारे में आपका जानते हैं। तो KVL आपका क्या कहता है, what is KVL? KVL आपका कहता है the algebraic sum of, the algebraic sum of all the voltages, algebraic sum of all the voltages, all the voltages in a loop. ठीक है, एक लूप के अंदर आपके जितने भी वोल्टेज हैं, ठीक है, उन सब का algebraic sum, the algebraic sum of all the voltages in a loop, in a loop is zero. ठीक है, सभी का जो सम होता है वो आपका क्या होता है, जीरो आपका होता है। किसके अंदर, एक लूप के अंदर। लूप चाहे आपका आ, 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 कौन सा हो, चाहे आपका ओपन लूप हो या फिर आपका क्लोज लूप हो, दोनों के केस में ही आपका ओपन लूप और क्लोज लूप आपका तब देखेंगे जब आपका आगे हम पढ़ेंगे इसमें मैश loopanalysis को आगे बढ़ाएंगे तब आपका देखते हैं। तो ये आपका पहली इसकी डेफिनेशन है। दूसरा, अब ये चीज आपकी क्या बताती है, ये चीज आपकी बताती है law of conservation of energy. तो हम कह सकते हैं जो KVL आपका होता है ये आपका बताता है किसके बारे में, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के बारे में। तो यहां से आपका लिख सकते हैं it tells about law of conservation of energy. ठीक है, ये आपका क्या बताता है, it tells about law of conservation of energy. ठीक है, इसके बारे में आपका ये बताता है KVL। ठीक है, तो अब KVL की आपकी बेसिक आपकी कैसे होगी, देखो तो सबसे पहले हम इसके अंदर एक डायग्राम आपका बनाते हैं और उसके अंदर आपके लूप आपका डिसाइड करेंगे। आपको मैं बताता हूं कैसे लूप होता है और कौन सा मैश होता है। तो मान लीजिए आपके पास में इस तरीके का डायग्राम है, ठीक है, इस तरीके का डायग्राम है, इस तरीके का आपका सर्किट है। तो ये आपका सर्किट हो गया, देखिए यहाँ पे एक यहाँ पे रेजिस्टेंस है और यहाँ पे आपका एक वोल्टेज सोर्स है V1। ठीक है, यहाँ पे सिमिलरली आपका दूसरा है और यहाँ पे आपका एक और वोल्टेज सोर्स है that is V2। ठीक है, इनको आपने कनेक्ट किया और यहाँ पे आपका एक रेजिस्टेंस है सिंपल। ठीक है, ये आपका मान लीजिए कोई भी सर्किट है, यहाँ पे आपका R1 है, this is R1 resistance, ये आपका रेजिस्टेंस R2 है, यहाँ पे आपका रेजिस्टेंस R3 है, this is R4, this is R5 और ये वाला रेजिस्टेंस है आपका R6। ठीक है, इस तरीके से आपका एक सर्किट आपके पास में है जहां पे आपके दो वोल्टेज सोर्स हैं और छह रेजिस्टेंस आपके कनेक्ट किए हुए हैं। ठीक है, अब इस सर्किट के अंदर आपका क्या होगा, देखो यहां पे अगर हम देखें तो इसके अंदर आपको कितने लूप नजर आ रहे हैं, सबसे पहली चीज तो वो है कितने लूप आपके पॉसिबल हो सकते हैं। ठीक है, तो देखो सबसे पहला आपका लूप ये वाला आपका पहला, this is loop number one. ठीक है, ये आपका लूप होगा पहला, ये मान लीजिए आपका लूप होगा सेकंड। ठीक है, और ये वाला जो लूप है ये आपका होगा थर्ड, कौन सा, जो अंदर ही अंदर है आपका, यानी कि यहां से यहां तक ऐसे। ठीक है, तो ये तीन लूप हैं आपके, तो तीन लूप आपके हो गए। ठीक है, अब देखो इसके अंदर और भी कोई लूप आपका बन सकता है, तो उसका आंसर होगा बिल्कुल बन सकता है। आपका कौन सा लूप बन सकता है, देखो यहां से ये वाला लूप आपका बन सकता है। ठीक है, अच्छा ये जो तीनों हैं आपके तीन, ये इन तीनों को हम क्या बोलेंगे, मैश। तो यहां पे आपका डिफरेंस क्या हुआ, तीन तो है आपके मैश, ठीक है, और लूप आप पे कितने हैं, जो मैश होगा वो लूप भी होगा। तो यहां से आपका mesh is also called as loop, mesh is also called as, mesh को आपका क्या बोल सकते हैं, लूप भी बोल सकते हैं, लेकिन लूप को मैश नहीं बोल सकते। कैसे, देखो <clears throat> तो, तो इसका मतलब आपका क्या हुआ, तीन तो आपके लूप हो गए, यहाँ पे साफ साफ आपको नजर आ रहे हैं, ये आपका पहला, this is second and this is third, तीन लूप है आपके, और मैश आप पे, सॉरी तीन आपके लूप है और तीन ही आपके क्या है, मैश। अब आगे लूप आपके और कौन कौन से, एक आपका ये वाला लूप है भाई, ठीक है, एक आपका लूप ये वाला भी हो सकता है पूरा का पूरा, पूरा पाथ आपका। तो कितना हो गए, पांच आपके हो गए। और आप पे कितने हो सकते हैं, और आपका ये वाला भी हो सकता है, देखो this one भाई, ये वाला आपने ऊपर वाला सिलेक्ट किया और यहां से ये वाला आपका, ठीक है, तो तीसरा आपका हो गया। एक आपका ये भी हो सकता है भाई, यहां से आप सिलेक्ट करो इसको, ठीक है, तो ये आपके सारे के सारे क्या हैं, इन सभी को आपका बोलेंगे लूप आपके हो सकते हैं। तो कितने लूप आपके हो गए, देखिए एक पाथ, दूसरा पाथ, तीसरा पाथ और तीन और तीन छह। तो यहां से आपके लूप कितने बन रहे हैं, सिक्स लूप हैं आपके। तो यहाँ पे लूप आपके ज्यादा है और मैश आपके क्या है, कम है। तो मैश आपके वो होते हैं जिनके अंदर कोई दूसरा मैश नहीं हो सकता, लेकिन लूप के अंदर आपका दूसरा लूप बन सकता है। तो यहाँ पे आपके तीन मैश हैं और छह आपके क्या हो गए, लूप आपके बन गए हैं, ठीक है। तो ये आपका हो गया कौन सी एनालिसिस बोलते हैं, इसीलिए इसको लूप एनालिसिस बोलते हैं। किसके कंपैरिजन में, मैश एनालिसिस के कंपैरिजन में। क्यों, कई बार आपको ऐसा करना पड़ सकता है कि हमें इन लूप्स की बजाय जो सिंपल से दिखने वाले लूप हैं इनकी बजाय हमें बड़े वाला लूप लेना पड़ सकता है, ठीक है। तो इस वजह से मैंने आपको बताया कि यहां पे आपका क्या होगा, तीन मैश होते हैं और छह आपके क्या हो जाएंगे, लूप, ठीक है। तो लूप एनालिसिस आज से हम इसको आगे फर्दर प्रोसीड करते हैं, ठीक है। अब सबसे पहली चीज इसके अंदर कि कैसे आपका KVL अप्लाई कर सकते हैं किसी भी डायग्राम या किसी भी सर्किट के अंदर। तो देखो यहां पे मैंने आपको बताया algebraic sum of all the voltages in a loop is zero, ठीक है, यानी कि सभी की वोल्टेज का सम क्या होना चाहिए आपका, जीरो होना चाहिए। तो इसका सबसे सिंपल तरीका आपका क्या है कि यहां पे आपको पता है भाई V it is equal to क्या होता है, I into R आपका होता है, ठीक है। V it is equal to क्या होता है, I into R आपका। अब मान लीजिए यही डायग्राम आपको गिवन है, यही डायग्राम आपका क्या है, गिवन है। अब देखो यहां पे अगर हम इसको देखें, इसको, ये वाला जो आपको वोल्टेज सोर्स नजर आ रहा है, इसकी वोल्टेज तो हमें डायरेक्टली पता है, ठीक है, यहां पे आपको वोल्टेज पता है, क्या है आपकी वोल्टेज, V1। V1 का मतलब यहां पे क्या हुआ आपका कि मान लीजिए यहां पे 10 वोल्ट है, 5 वोल्ट है, द-, अ, 20 वोल्ट है, 100 वोल्ट है या आपका 1000 वोल्ट है, कितने भी वोल्टेज है आपकी, तो इसका मतलब इसके अक्रॉस इस वोल्टेज सोर्स की आपको क्या चीज पता है, वोल्टेज आपकी पता है, ठीक है। तो वोल्टेज अगर आपको पहले से ही पता होगी तो हम डायरेक्ट इसकी तो आपकी डायरेक्ट बता सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, आपका इस लूप के अंदर जितने भी एलिमेंट हैं उन सभी की हमें क्या पता होनी चाहिए, वोल्टेज आपकी पता होनी चाहिए। फिर उसके बाद में हम आते हैं आर वन के अक्रॉस, ठीक है। जैसे ही यहां से आपका आगे बढ़ेंगे आपके पास में क्या आएगा, आर वन आपका रेजिस्टेंस आ जाएगा, ठीक है। अब आर वन रेजिस्टेंस अगर आपका आ गया है तो इसका मतलब अब यहां पे हमें सिर्फ एक चीज पता है और वो आपकी क्या है, that is R one resistance. यहां हमें क्या पता है, यहां पे आर वन का रेजिस्टेंस पता है, ठीक है, कि भाई यहां पे रेजिस्टेंस कितना है आपका, आर वन आपका रेजिस्टेंस है।
अब हमें क्या चाहिए यहाँ पे, हमें चाहिए यहाँ पे वोल्टेज, क्योंकि आपका लॉ क्या बताता है, सभी की वोल्टेज का सम जीरो होगा, ठीक है। तो इसका मतलब देखो यहां से आपका ये आपका V1 है और यहां पे आपका रेजिस्टेंस कितना है, R1, ठीक है। तो R1 अगर आपका रेजिस्टेंस होगा तो हमें क्या चाहिए यहां पे एक्चुअल में, हमें चाहिए या तो हमें पता हो V, ठीक है, या फिर आपको पता हो I into R, क्योंकि जो आपका I into R का प्रोडक्ट है वो भी आपका किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, वोल्टेज को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब हमें यहां पे आपका क्या पता होना चाहिए, करंट आपका पता होना चाहिए, तब हम इसके अक्रॉस क्या बता सकते हैं, वोल्टेज बता सकते हैं। तो देखो इसकी वोल्टेज तो आपने बताया भाई यहां पे जी वोल्टेज है आपकी V1। अब इसके अक्रॉस वोल्टेज कितनी है इसके बारे में हमें नहीं पता, क्यों? क्योंकि हमें यहां पे करंट थोड़ी पता है कितना करंट है, ये तो आपने मान लिया है। तो हम करते क्या हैं, यहां पे आपके जैसे जैसे आपकी लूप एनालिसिस बढ़ाते जाएंगे, यानी कि जैसे जैसे आपके लूप नंबर यहां पे लिखते जाएंगे वैसे वैसे लूप का करंट भी हम यहां पे बताते जाएंगे। जी यहां पे आपका करंट है I1, फिर उसके बाद में इस लूप के अंदर आएंगे तो यहां पे आपका करंट होगा जी, इस लूप का करंट होगा I2 और इस लूप का करंट होगा I3। ये भी हम अपनी तरफ से क्या कर लेते हैं, मान लेते हैं जब आपको KVL अप्लाई करना होता है, ठीक है। तो अगर देखो अगर हमें यहां पे I1 का पता हो तो हमें इसके अक्रॉस वोल्टेज पता चल जाएगी। क्या पता चल जाएगी कि भाई इसके अक्रॉस वोल्टेज मान लीजिए है V it is equal to I one into R one, ठीक है। ये किसके अक्रॉस वोल्टेज है, रेजिस्टेंस R1 के अक्रॉस, ठीक है। ये हमें यहां से पता चल जाएगा। अब उसके बाद में आगे फिर R2 के अक्रॉस कितनी है, तो R2 आपका ये वाला है। अब इस R2 के अक्रॉस, क्योंकि R2 आपका क्या है, कनेक्टिंग एलिमेंट है, क्या है आपका, कनेक्टिंग एलिमेंट। कनेक्टिंग एलिमेंट का मतलब क्या हुआ कि ये आपका कॉमन एलिमेंट है किस किस के बीच में, फर्स्ट लूप और थर्ड लूप के बीच में, ठीक है। देखो सेकंड में नहीं है, ये आपका किस में है, फर्स्ट और थर्ड के अंदर है। तो यहां से हम इसमें क्या करेंगे, यहां पे जी इसके अक्रॉस, क्योंकि हम लूप पहले में देख रहे हैं तो हम जा रहे हैं भाई यहां से इस तरफ में मुड़े, हम यहां से इस तरफ में मुड़े, ठीक है। जैसे हम यहां से इस तरफ में मुड़ेंगे तो आपको रेजिस्टेंस आएगा R2। अब इसके अक्रॉस करंट कितना होगा, तो करंट आपका कैसे बताएंगे भाई, हम जा रहे थे I1 की तरफ और हमें दिखा कि अपोजिट में आपका एक करंट आ रहा है, कौन सा करंट आ रहा है, I3 current आ रहा है, ठीक है। इस तरीके से आपका बता सकते हैं हम क्या, वोल्टेज को भी और साथ साथ आपका सॉरी वोल्टेज को, ठीक है। कैसे, एक तो आपका डायरेक्ट आपको वोल्टेज पता हो और दूसरा हमें यहाँ पे करंट एज्यूम कर लिया और रेजिस्टेंस आपको पहले से ही पता है, तो हम वहां से बता सकते हैं आपका क्या कि वोल्टेज आपकी कितनी आएगी। अगर ये तो मैंने आपको सिंपल सर्किट बताया है भाई आपका रेजिस्टेंस के रिगार्डिंग। अगर यहाँ पे इंपिडेंस भी होता तो हम इसको मान लीजिए यहाँ पे इंपिडेंस होता भाई Z1, ठीक है, तो हम इसको कैसे बताते कि voltage across Z1 this is equal to I1 into Z1। बस बहुत ही सिंपल है आपका। बस वहां पे आपका क्या होता है, फेजर एनालिसिस होता है, तो डॉट प्रोडक्ट इस तरीके से आपका लगेगा I1 bar into Z1 bar, जब हम एसी एनालिसिस पढ़ते हैं तब आपका। तो ये हुआ आपका किसके रिगार्डिंग, ये आपका हो गया किसके रिगार्डिंग भाई, एसी एनालिसिस, सॉरी KVL के रिगार्डिंग, ठीक है। तो ये आपका KVL के रिगार्डिंग मैंने आपको बताया। अब हम इसका डिटेल एक एक स्टेप कि कैसे कैसे आपको क्या क्या एज्यूम करना है वो सारी चीज अब हम यहाँ पे आपका डिटेल में देखेंगे। लूप एनालिसिस को अच्छे से समझने के लिए एक बार फिर से आपका वही डायग्राम बनाते हैं जो पहले था। तो मान लीजिए आपका डायग्राम इस तरीके से है, इट इज लाइक दिस। यहाँ पे आपका रेजिस्टेंस है एक, ठीक है, यहाँ पे आपका दूसरा रेजिस्टेंस है, यहाँ पे आपका एक वोल्टेज सोर्स है, so this voltage source is V1, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे आपका क्या है, एक रेजिस्टेंस है, एक आपका रेजिस्टेंस यहाँ पर है और एक आपका रेजिस्टेंस यहाँ पर है। कुछ इस तरीके से आपने क्या बनाया है, एक आपका सर्किट बनाया है। It is like this, this is V2 resistance, this is R3, this is R1, this is R2, this is R4, this is R5 and this is R6, ठीक है। इस तरीके से आपका एक सर्किट आपके पास में है। तो सबसे पहली चीज तो आपका सर्किट के अंदर मैंने आपको बताया, अगर आपको डायरेक्ट वोल्टेज पता है, जैसे इसको हम तोड़ के लेते हैं सबसे पहले, यहां से अगर आपने लिया भाई, ये आपका ले लिया, दिस इज V1, और यहां पे आपका ले लिया है क्या, दिस इज R1, ठीक है। इस तरीके से आपने एक सर्किट बनाया। तो <coughs> आपका क्या लिखेंगे यहां से, V1 तो हमें पहले से ही पता है इसका तो, ठीक है। इसके बारे में हम क्या कहेंगे, मान लीजिए इसके अंदर आपका करंट कितना है, I1 है, तब इसके अक्रॉस जो वोल्टेज आएगी I1 R1 आएगी। कैसे I1 R1 आपकी कैसे आएगी, क्योंकि I V it is equal to क्या होता है, V it is equal to I into R आपका होता है। तो या तो हमें वोल्टेज पता हो या फिर आपको पता हो I into R का प्रोडक्ट, वो भी आपका किसको रिप्रेजेंट करता है, वोल्टेज को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो इसके अंदर कौन-कौन से स्टेप्स आपके होते हैं जिससे आपका क्या होता है, जिससे आपका लूप एनालिसिस लगनी आसान हो जाए, तो वो आपका देखते हैं। सबसे पहले आपका स्टेप फर्स्ट, पहला स्टेप आपका क्या होगा भाई, डायग्राम को देखने के बाद में पहला स्टेप आपका ये होना चाहिए कि उस सर्किट का हमें करंट आपका क्या करें, एज्यूम करें, अगर गिवन नहीं है तो, ठीक है। तो सबसे पहले काम तो आपका क्या होता है, स्टेप फर्स्ट के अंदर आइडेंटिफाई द लूप्स. आपको क्या आइडेंटिफाई करने हैं, लूप्स आपके आइडेंटिफाई करने हैं कि कौन-कौन से लूप्स आपको लेने हैं यहाँ पे, ठीक है। सबसे पहले आपको आइडेंटिफाई करना है क्या, लूप्स का। तो यहाँ पे हम तीन लूप मान लीजिए आइडेंटिफाई करते हैं। पहला लूप आपका ये वाला, सेकेंड लूप आपका ये वाला, और ये है आपका कौन सा लूप, थर्ड लूप, ठीक है। तीन आपके लूप हैं, तो आपने आइडेंटिफाई कर लिया लूप आपके कौन-कौन से हैं, तीन हैं आपके। फिर उसके बाद में स्टेप सेकंड, ये आपका फर्स्ट स्टेप है, ये आपको पहले करना है। फिर उसके बाद में आपको क्या करना है, स्टेप सेकंड। स्टेप सेकंड, तो स्टेप सेकंड से पहले स्टेप वन को जरा हम और आपका देख ले, समझ लेते हैं। यहां पे अगर आपका मान लीजिए एक ही लूप होता, ठीक है, आपके लूप कितने होते, एक, तब हमें आइडेंटिफाई करने की जरूरत नहीं है वहां पे, ठीक है। वहां पे हम डायरेक्ट आपका क्या कर सकते हैं, सीधा स्टेप सेकंड को फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। और अगर सेकंड स्टेप के अंदर भी आपकी कुछ मॉडिफिकेशन हो सकती है अगर आपका चेंज हुआ वहां पे, तो देखो स्टेप सेकंड आपका क्या कहता है कि जितने भी आपने लूप एज्यूम किए हैं, जैसे आपने ये वाला लूप एज्यूम किया है, ये वाला आपने लूप एज्यूम किया है, ये वाला आपने लूप एज्यूम किया है, तो इनके अंदर आपको क्या करना है, करंट आपका एज्यूम करना है, ठीक है। तो यहां से नेक्स्ट स्टेप आपका क्या है, एज्यूम द करंट.
Assume the currents, आपको करंट अपनी तरफ से मान लेने हैं, ठीक है। इसका मतलब आपका ये हुआ assume the current in respective loops, ठीक है। जो जो आपने लूप्स लिए हैं, ठीक है, जो जो आपने लूप सिलेक्ट किए हैं उसके अंदर आपको क्या करना है, करंट को एज्यूम करना है। कैसे एज्यूम करना है, देखो यहां पे मान लीजिए इस लूप का करंट कितना हो जाएगा भाई, इस लूप का करंट जी मैं लूंगा I one, इस लूप का करंट जी मैं लूंगा आई टू, और इस लूप का करंट मैं लूंगा कितना, I three. तो आपने ये चीज एज्यूम कर ली कि भाई आप पे करंट आप पे क्या होंगे, तीन लूप हैं, तो इसका मतलब तीन ही करंट होने चाहिए। याद रखिए जितने लूप होंगे उतना ही, उतने ही आप पे क्या होंगे, करंट आपके आएंगे, ठीक है। अगर आपने दो लूप आपके एज्यूम किए हैं तो दो दो करंट आएंगे, और अगर आपने तीन लूप को एज्यूम कर लिया है तो आपके करंट कितने आएंगे, तीन करंट आपके आएंगे। बिल्कुल सीधी सी बात है, ठीक है। अब इसके बाद में नेक्स्ट स्टेप आपका क्या होना चाहिए, स्टेप थर्ड, ठीक है, स्टेप थर्ड, ठीक है। स्टेप थर्ड आपका होता है कि ये करंट जो आपने एज्यूम किया है, क्या ये करंट क्लॉकवाइज होगा या फिर एंटी क्लॉकवाइज होगा, ठीक है। तो इन दोनों की आपकी क्या होगी स्टेप थर्ड के अंदर, ये बहुत कंफ्यूजन होती है स्टूडेंट्स को जब आपका सोल्व आउट करते हैं जी क्या लें आपका, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं इसके अंदर, करंट की कोई भी डायरेक्शन एज्यूम कर सकते हैं, करंट की कोई भी डायरेक्शन एज्यूम कर सकते हैं, आपके पास में छूट रहती है, ठीक है। आपके पास में तो पहले भी छूट थी भाई, यहाँ पे आप I one आपका मैंने एज्यूम किया, आप बोलो मैं तो I one नहीं करूंगा, मैं तो इसमें आई टू करूंगा, ठीक है, आप आई टू भी कर सकते हो। आप बता सकते हो ये वाला लूप मेरा पहला है, ये वाला लूप आपका दूसरा है, ये वाला लूप आपका क्या है, तीसरा है। तो मतलब आपका क्या हुआ, आपके पास में पूरी छूट है, आप इसको कैसे भी कर सकते हो। जैसे मैंने आपको बताया भाई इसको पहला लो, इसका दूसरा लो, इसको तीसरा लो, ये जरूरी नहीं आप इसको ऐसे ही फॉलो करो, आप इसको दूसरे तरीके से भी फॉलो कर सकते हो। ये आपका पहला बता सकते हो, ये दूसरा, ये दूसरा बता सकते हो और ये तीसरा बता सकते हो, ठीक है, आप चेंज कर सकते हो। फिर उसके बाद में जिस लूप के अंदर आपने जो आपने पहला लूप एज्यूम किया है, बस ये याद रखिएगा जहां पे आपने पहला लूप एज्यूम किया है उसी को आप मान लीजिए I one, और जहां पे आपने सेकंड एज्यूम किया है उसको आप मान लीजिए आई टू, और जहां पे आपने थर्ड एज्यूम किया है उसको मान लीजिएगा I three. अगर इस तरीके का तीन लूप आपके बनते हैं तो ठीक है। अगर आपके दो ही लूप हैं तब तो उसमें आसानी है, बहुत ही आसानी है आपकी, भाई दो लूप आपके हैं तो एक का करंट I one मान लीजिए, एक का करंट आप मान लीजिए आई टू, ठीक है। अब इसके बाद में सेकंड आपका आता है कि जी हम इसमें डायरेक्शन ऑफ करंट क्या एज्यूम करें। तो स्टेप थर्ड आपका क्या बताता है, स्टेप थर्ड के अंदर हम आपका करते हैं डायरेक्शन ऑफ करंट। कौन से करंट की, जो करंट आपने अपनी तरफ से माना है। देखो यहां से आपने करंट मान लिया भाई मेरा करंट आपका इस डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक है, इस डायरेक्शन में आपका करंट है। आप बोलोगे नहीं जी मैं तो इस डायरेक्शन में नहीं लूंगा, मैं तो आपका लूंगा करंट आपका इस डायरेक्शन के अंदर, ठीक है, अपोजिट डायरेक्शन के अंदर, तो बिल्कुल ले सकते हो, उससे कोई आपकी गड़बड़ नहीं आएगी। कभी आप सोचो कि भाई इससे आपका कोई दिक्कत हो सकती है, तो करंट की डायरेक्शन के अकॉर्डिंग आपका कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। तो डायरेक्शन ऑफ करंट आपका नेक्स्ट स्टेप होता है कि जी करंट आपका किस डायरेक्शन में, किस डायरेक्शन के अंदर लें, ठीक है। तो direction of current may be मे बी क्या हो सकती है, मे बी क्लॉकवाइज, या तो हम इसमें क्लॉकवाइज आपका एज्यूम कर सकते हैं, यानी कि आपके डायरेक्शन ऐसे एज्यूम कर सकते हैं, और एंटी क्लॉकवाइज, या फिर आपकी कैसे होगी, एंटी क्लॉकवाइज। आप कैसे भी ले सकते हो, और आप इन दोनों में भी आपसे भी आपका कोई सा भी ले सकते हो। कैसे, जैसे आपने ले लिया भाई, आपने बोला भाई जी मैं इस लूप के अंदर तो ये वाली डायरेक्शन लूंगा, ठीक है जी। अब इस लूप के अंदर मैं ये वाली नहीं लूंगा, क्लॉकवाइज नहीं लूंगा, मैं इसके अंदर कौन सी लूंगा, एंटी क्लॉकवाइज लूंगा, ठीक है। और इस लूप के अंदर मेरा मन कर रहा है भाई मैं इसको इस तरीके से आपका फॉलो करवाऊंगा, ठीक है। ये आपका करंट हो गया कौन सा, I three इस डायरेक्शन में आ रहा है, ये आपका I one current है और ये आपका कौन सा है, आई टू करंट है, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे डायरेक्शन जो है आपकी करंट की वो आप कैसे भी एज्यूम कर सकते हो। जैसे मैंने आपका मानी इस डायरेक्शन में, आप बोलो नहीं जी मेरा तो इस डायरेक्शन में लेने का मन नहीं है, मैं तो इसको अपोजिट में लूंगा, इसको मैं इस डायरेक्शन में लूंगा और इसको मैं यहां से ऐसे लूंगा, तो आप बिल्कुल वैसा भी कर सकते हो, ठीक है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। ये सारी चीजें आपको याद रहनी चाहिए कि पहले स्टेप के अंदर लूप्स का आइडेंटिफिकेशन, फिर उसके अंदर आपके जितने लूप हैं उतने ही आपके क्या होंगे, करंट आपके आएंगे, सेकंड आपका स्टेप। फिर थर्ड आपका क्या होगा, जो करंट आपने एज्यूम किया है वो करंट आपका क्लॉकवाइज होगा या फिर एंटी क्लॉकवाइज होगा, ये कोई मैटर नहीं करता, आप इसको कैसे भी चूज कर सकते हो, क्लॉकवाइज भी चूज कर सकते हो करंट को और एंटी क्लॉकवाइज भी चूज कर सकते हो, दोनों के लिए आपको बिल्कुल आजादी है यहाँ पे। फिर उसके बाद में नेक्स्ट जो स्टेप है वो आपका थोड़ा इंपॉर्टेंट है। देखो स्टेप फोर, अब तक आपने क्या किया है, अब तक आपने करंट्स को आइडेंटिफाई कर लिया है, ठीक है। साथ साथ आपने डायरेक्शन भी बता दी है जी, इस लूप के अंदर इस डायरेक्शन में है, यहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज है और यहाँ पे फिर से मैंने इसको क्लॉकवाइज बना दिया है, ठीक है। तो या ये आपने बताया भाई इस तरीके से आपने क्या किया हुआ है, आपका करंट आपने बताया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज है आपकी इक्वेशन कैसे लिखनी है, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट जो है इक्वेशन आपकी कैसे लिखनी है, तो याद रखिए जब आपने तीन लूप्स को और तीन करंट को आपने एज्यूम किया है तो हमेशा आपकी जो इक्वेशन निकल के आएंगी वो आपकी होंगी तीन। कितने इक्वेशन होंगी, तीन इक्वेशन होंगी, ठीक है। पहली इक्वेशन आपकी क्या बताती है, देखो एक एक इक्वेशन को एक एक करके लिखेंगे। ये बात याद रखिएगा जब तक तीन इक्वेशन नहीं आ जाएंगी तब तक आपका सोल्व नहीं होगा। क्या सोल्व नहीं होगा, आपकी लूप एनालिसिस, या फिर आप मान लीजिए जो आपने करंट आपका निकाला है वो करंट आपका एज्यूम किया है, सॉरी वो करंट आपका नहीं निकल के आएगा। तो देखो यहां पे सबसे पहले हम लोग कहां से आपकी स्टार्टिंग करते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो हम हमेशा आपका कहां से स्टार्टिंग करेंगे, जहां से आपको वोल्टेज सोर्स नजर आएगा, ठीक है। तो कैसे आपका होता है वोल्टेज सोर्स के केस में, तो यहां से हम इसको देख लेते हैं थोड़ा सा। ये आपका मान लीजिए भाई यहाँ पे ऐसे है प्लस और माइनस we one, ठीक है, जैसे ये वाला है आपका। तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, यहां से आपका एंटर करेंगे और यहां से आपका एग्जिट करेंगे, ठीक है। तो इसको बोलते हैं जहां से आपका एंटर कर रहा है, अगर वहां पे नेगेटिव का साइन है और जहां से लीव कर रहा है, यानी यहां जहां से करंट आपका बाहर निकल रहा है वहां पे आपका पॉजिटिव का साइन है, तो इसको बोलते हैं आपका राइज इन पोटेंशियल। क्या बोलते हैं आपका, राइज इन पोटेंशियल, ठीक है, राइज इन पोटेंशियल, यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस के अंदर आपका क्या हुआ है, राइज हुआ है। आप खुद ही एज्यूम करके देखो, मान लीजिए आपके पास में एक भी रुपया नहीं है, ठीक है, और मैंने आपको आकर सौ रुपए का नोट दे दिया, <clears throat> तो क्या हुआ, आप जीरो से कहां पे चले गए, सौ पे चले गए। जीरो से कहां पे चले गए, सौ पे चले गए, ठीक है। तो इसका मतलब आप सौ किस में हो गए, प्लस में हो गए, यानी कि आपके पास में पैसे का क्या हुआ है, राइज हुआ है, ठीक है। राइज होने का मतलब आपका क्या हुआ, वहां पे पॉजिटिव वे में है, ठीक है भाई, आपके पास में पैसा आ गया तो आपको पॉजिटिवनेस बढ़ जाएगी। तो यहां से आपका क्या आ जाएगा, यहां पे भी सिंपल आपका आएगा, जहां से आपका करंट एंटर करता है, अगर वहां पे राइज इन पोटेंशियल है तो राइज इन पोटेंशियल में आपका इसको हम लेते हैं कौन सा, नेगेटिव। इसको हम क्या लेते हैं, नेगेटिव साइन के साथ में लेंगे, ठीक है, क्योंकि आपका नेगेटिव पहले आ रहा है, आप इसको ऐसे समझ सकते हो क्योंकि नेगेटिव पहले आ रहा है तो हम इसको क्या लेंगे, यहाँ पे नेगेटिव आपका लेंगे, ठीक है। तो स्टेप फोर के अंदर सबसे आपका क्या करता है, हम एजम्पशन करते हैं। सबसे पहले तो क्या करते हैं आपका अजम्पशन, उसके बाद में आप क्या लिखेंगे, इक्वेशन, ठीक है। अजम्पशन आपकी क्या होती है, और ये जो मैंने आपको अजम्पशन बताया है ये भी आपकी क्या हो सकती है, रिवर्स आपकी हो सकती है, ठीक है भाई। मैंने आपको बताया राइज इन पोटेंशियल को हम नेगेटिव लेंगे, ठीक है। फिर दूसरी चीज क्या होती है, ड्रॉप इन पोटेंशियल। दूसरी चीज क्या होती है, ड्रॉप इन पोटेंशियल। तो देखो अगर आपका एस इस तरीके से आपका आता, इस तरीके से पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ आपका करंट एंटर करता हुआ आता है, ठीक है। तो यहां से आपका क्या होगा, या क्योंकि आप, अब देखो, अब पहले वाला मैंने आपका एग्जाम्पल दिया, अब मैं अपना एग्जाम्पल लेता हूं। पहले वाले एग्जाम्पल में आपने क्या किया, आपके पास में कोई रुपया नहीं था, आप जीरो में थे, ठीक है, और मैंने एकदम से आके आपको सौ रुपए दे दिए, तो आपके पास में क्या हुआ, राइज हुआ, ठीक है। अब मेरे कंडीशन में जैसे यहां से आपका ऐसे एंटर कर रहा है तो पॉजिटिव से एंटर कर रहा है और नेगेटिव से आपका क्या कर रहा है, करंट लीव कर रहा है। आप इसको ऐसे समझिए, इसको बोलते हैं ड्रॉप इन पोटेंशियल। क्या बोलते हैं आपका, ड्रॉप इन पोटेंशियल, ठीक है, ड्रॉप इन पोटेंशियल, इसको बोलेंगे आपका ड्रॉप इन पोटेंशियल, ठीक है। ये आपका क्या होता है, देखो ड्रॉप का मतलब ये हुआ, जैसे ही मैंने आपको सौ रुपए दिए तो मान लीजिए मेरे पास में थाउजेंड रुपीज थे, ठीक है, मेरे पास में कितने रुपीज थे, थाउजेंड रुपीज, और मैंने आपको सौ रुपए दे दिया, ठीक है। तो आपका क्या, मैं, मैं कहां पे गया, मैं नेगेटिव में चला गया, ठीक है, मैं किस में चला गया, नेगेटिव में, यानी कि मेरा कम हो गया है, ठीक है। तो मेरा कम हुआ है, ड्रॉप इन पोटेंशियल आपका क्या होता, आ, क्या हुआ है, सॉरी पोटेंशियल के अंदर आपका क्या हुआ है, ड्रॉप हुआ है। तो ड्रॉप इन पोटेंशियल को हम लेते हैं, एज्यूम करते हैं अपनी तरफ से कि ये आपका क्या होगा, पॉजिटिव। ये मैंने इसलिए ले लिया क्योंकि पॉजिटिव से आपका जब करंट एंटर करेगा तो आपको ज्यादा कंफ्यूजन नहीं होगी कि पॉजिटिव है तो पॉजिटिव आपका ले लिया। तो यहां से दो अजम्पशन आपके लेंगे और पूरे लूप एनालिसिस के अंदर या पूरी आपकी नेटवर्क थ्योरी या फिर आपका बेसिक ऑफ इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग जो सब्जेक्ट है उसके अंदर आपका हमेशा ऐसे ही स्टेप्स को फॉलो करेंगे जब भी आपको KVL और केसीएल अप्लाई करने की आवश्यकता पड़ेगी, ठीक है। तो यहां से अजम्पशन आपका क्या लेंगे, यहां से हम लेंगे भाई rise in potential, rise in potential. Rise in potential का मतलब आप समझोगे नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ जाते हैं, उसको बोलते हैं आपका क्या, राइज इन पोटेंशियल। और क्योंकि नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ जा रहे हैं तो जो स्टार्टिंग पॉइंट है वही आपकी अजम्पशन आपने मान लिया, इसको हम लेते हैं भाई क्या, नेगेटिव साइन के साथ में। कब लेते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा। नेक्स्ट आपका होता है भाई आपका कौन सा, drop in potential. Next is ड्रॉप इन पोटेंशियल। तो ड्रॉप इन पोटेंशियल, ड्रॉप का मतलब आपका क्या हुआ? ड्रॉप का मतलब तब हुआ जब आप पहले पॉजिटिव में थे, उसके बाद में आप नेगेटिव में चले गए। तो स्टार्टिंग पॉइंट आपका पॉजिटिव से था, तो इस वजह से हम इसको क्या लेते हैं, पॉजिटिव। तो ये दो स्टैंडर्ड अजम्पशन है। ये आपकी कौन सी अजम्पशन है? These assumption are called standard assumption, ठीक है। ये आपकी क्या है, these are standard assumption, और पूरे के अंदर आपका ऐसे ही चलेगा। तो यही स्टेप्स आपके बार-बार फॉलो होते रहेंगे। अब इसके बाद में, ठीक है, ये तो था आपका वोल्टेज सोर्स के रिगार्डिंग। ये आपका किसके रिगार्डिंग था? वोल्टेज सोर्स के रिगार्डिंग। अब यहाँ पे एक और आपकी प्रॉपर्टी होती है जिसको बोलते हैं बाइलेटरल प्रॉपर्टी, ठीक है। एक तो आपकी प्रॉपर्टी होती है यूनिलेटरल प्रॉपर्टी और एक आपकी होती है बाइलेटरल प्रॉपर्टी, ठीक है। एक आपका यूनिडायरेक्शनल करंट होता है, एक बाई डायरेक्शनल करंट होता है। किस, ये क्या डिफाइन करता है, बाइलेटरल या यूनिलेटरल या बाई डायरेक्शनल या यूनिडायरेक्शनल, ठीक है। ये हम इसमें आप आ, देखते हैं। तो देखो क्या होता है, आपके पास में तीन एलिमेंट हैं, कौन कौन से? रेजिस्टेंस, इंडक्टेंस एंड कैपेसिटेंस, ये तीन एलिमेंट हैं। इन तीनों एलिमेंट की एक प्रॉपर्टी होती है, उस प्रॉपर्टी आपका बोलते हैं बाइलेटरल प्रॉपर्टी। बाइलेटरल प्रॉपर्टी, इसका मतलब आपका क्या हुआ? तो देखो, अगर मान लीजिए आपके पास में भाई करंट इस तरीके से है, करंट आपका इस तरीके से जा रहा है, यहां से आपका एंटर कर रहा है करंट I, ये आपका रेजिस्टेंस है। तो यहां पे अगर जहां पे आपका करंट एंटर करेगा, जहां से करंट एंटर करेगा वहां पे हम बताते हैं भाई यहाँ पे पॉजिटिव साइन आएगा, और जहां से करंट लीव करेगा वहां पे आपका कौन सा आ जाएगा, नेगेटिव साइन आ जाएगा। ये तो आपका हुआ रेजिस्टेंस के रिगार्डिंग, ठीक है। अब यहां से अपोजिट अगर हम करके देखें, यानी कि कुछ इस तरीके से आपका करके देखें रेजिस्टेंस में चेंज, तो जहां से आपका करंट एंटर करेगा वहां पे आपका पॉजिटिव आएगा, और जहां से लीव करेगा वहां पे आपका क्या आएगा, नेगेटिव। तो इसका मतलब क्या हुआ, करंट आपका क्या हुआ, सॉरी रेजिस्टेंस के केस में आपका क्या होगा, जिस डायरेक्शन से करंट एंटर करेगा वहीं पे पॉजिटिव लगाएंगे, जहां से आपका लीव करेगा वहां पे नेगेटिव लगा देंगे, ठीक है। यानी कि करंट आपका दोनों साइड से, चाहे आपका करंट नीचे से ऊपर की तरफ जाए या ऊपर से नीचे की तरफ आए, ठीक है, दोनों ही केस में आपका वहां पे क्या होगा, कुछ वोल्टेज ड्रॉप होगा। और जिस डायरेक्शन से एंटर करंट, करंट एंटर कर रहा है जिस डायरेक्शन से, उसी डायरेक्शन के अंदर आपका पॉजिटिव का साइन लेंगे, यानी कि वहीं से आपकी स्टार्ट करेंगे क्या, ड्रॉप इन पोटेंशियल। तो इसको बोलते हैं आपका पॉजिटिव से जब नेगेटिव की तरफ चला जाए तो ड्रॉप इन पोटेंशियल। तो हमेशा रेजिस्टेंस के अक्रॉस क्या होगा, ड्रॉप इन पोटेंशियल आपका होगा। और जहां से करंट एंटर करेगा वहां पे पॉजिटिव, और जहां से करंट आपका लीव करेगा वहां पे आपका क्या लगाएंगे, नेगेटिव। तो ये तो आपका हुआ <coughs> रेजिस्टेंस के केस में, ठीक है, यानी कि करंट आपका दोनों डायरेक्शन से जा सकता है। तो करंट को आपका रेजिस्टेंस को बोलेंगे कौन सा एलिमेंट है आपका, बाइलेटरल एलिमेंट है। कौन सा एलिमेंट है, बाइलेटरल। सिमिलर केस आपका कैपेसिटेंस के केस में भी है भाई। देखो यहां से अगर आपका करंट एंटर किया आई, तो मान लीजिए यहां पे आपका ड्रॉप हुआ प्लस माइनस we, ठीक है। और अगर आपका करंट एंटर किया इस डायरेक्शन से, ठीक है, तो आपका ड्रॉप होगा प्लस माइनस we, ठीक है। तो यानी कि जिस डायरेक्शन से आपका करंट एंटर करेगा उसी डायरेक्शन से आपका क्या हो जाएगा, वहीं से आपका पॉजिटिव और यहाँ पे आपका नेगेटिव। यानी कि आपका क्या हुआ कि जो आपका रेजिस्टेंस है, कैपेसिटेंस है, या फिर आप इसको देखो इंडक्टेंस के केस में, ठीक है, तो इंडक्टेंस के केस में भी आपका क्या हो जाएगा, इंडक्टेंस के केस में भी जहां से करंट एंटर कर रहा है वहां पे पॉजिटिव, जहां से लीव कर रहा है वहां पे नेगेटिव। तो इन एलिमेंट्स को आपका बोलते हैं कौन सा एलिमेंट, बाईलेटरल एलिमेंट, ठीक है। और ये जो करंट आपका दोनों डायरेक्शन से जा रहा है तो इस प्रॉपर्टी को आपका बोलते हैं बाई डायरेक्शनल प्रॉपर्टी, ठीक है। ये करंट की आपकी कौन सी प्रॉपर्टी है, बाई डायरेक्शनल प्रॉपर्टी, ठीक है। अब एक और एलिमेंट आपका आता है, जैसे आपका डायोड, डायोड आपका होता है, डायोड आपका क्या करता है भाई, अब जहां पे आपका पॉजिटिव साइकिल होगी, पॉजिटिव साइकिल में तो आपका क्या करेगा, कंडक्ट करेगा, और तब आपका क्या हो जाएगा, it behaves like short circuit. मान लीजिए डायोड आपकी आइडियल है उस केस में, ठीक है। और अगर आपका यहां से आपका करंट एंटर कर रहा है, भाई यहां से आपका करंट एंटर कर रहा है कौन सा, पॉजिटिव साइकिल के अंदर, तो ये आपका किसकी तरह बिहेव करेगा, it behaves as open circuit. ये आपका किसकी तरह बिहेव करेगा भाई, डायोड ओपन सर्किट की तरह आपका काम करेगा, ठीक है। तो इसका मतलब जो डायोड है आपकी, ये आपकी कौन सी, आ, कौन सी प्रॉपर्टी रखती है, यूनिडायरेक्शनल या फिर बोले यूनिलेटरल प्रॉपर्टी, ठीक है। इसकी जो प्रॉपर्टी है ये यूनिलेटरल है। और ये जो एलिमेंट है मैंने आपको बताया रेजिस्टेंस, इंडक्टेंस और कैपेसिटेंस, इनके पास में कौन सी प्रॉपर्टी है, बाईलेटरल प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो जब आपका ईडीसी वगैरह जब आप पढ़ते हो या एनालॉग वगैरह जब आप पढ़ोगे, ठीक है, तब आपका आएगा ये वाली प्रॉपर्टी का आपका सबसे ज्यादा यूज होगा, यानी कि वहां पे यूनिलेटरल आपका मैटर करता है। तो इस वजह से डायोड का मैंने एग्जांपल बताया, या फिर आपका ट्रांजिस्टर हो सकता है, ट्रांजिस्टर आपका किसकी तरह बिहेव करता है, it also behaves like this, ठीक है, यानी कि डायोड की तरह आपका काम करता है यूनिलेटरल प्रॉपर्टी के साथ में। अब ये जो आपके एलिमेंट है यहाँ पे, क्योंकि हमें आर, एल और सी के साथ में मेनली यहाँ पे डील करना है, तो इन तीनों एलिमेंट्स के अंदर आपका क्या हो जाएगा, इन तीनों एलिमेंट्स के अंदर आपका सिंपल है, बहुत ही आसान है। इन तीनों एलिमेंट के अंदर जहां से भी आपका करंट एंटर करेगा वहीं पे हम क्या लेंगे, पॉजिटिव का साइन लेंगे, यानी कि वहीं से आपका बताएंगे क्या, ड्रॉप इन पोटेंशियल आपका यहां से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। अब हम इसकी इक्वेशंस को डिटेल में लिखते हैं, ये मैंने आपको पहले ही बता चुका हूं। स्टेप्स क्या क्या करने हैं, पहले लूप सिलेक्ट करने हैं, फिर उसके बाद में आपको करंट एज्यूम करना है। करंट आपका आपके क्लॉकवाइज भी ले सकते हो या फिर करंट को आप एंटी क्लॉकवाइज भी ले सकते हो, ठीक है, ये आपके पास में ऑप्शन हो रहती है। फिर उसके बाद में आपको क्या करना है, आपको एजम्पशन लेनी है कि भाई आपका जो राइज इन पोटेंशियल है उसको आप नेगेटिव ले रहे हो या फिर पॉजिटिव ले रहे हो, ठीक है। तो नेगेटिव लोगे तब भी आपका कोई फर्क नहीं पड़ता है, पॉजिटिव लोगे तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो राइज इन पोटेंशियल और ड्रॉप इन पोटेंशियल देखना है। जहां पे ड्रॉप इन पोटेंशियल होगा, जैसे मैंने रेजिस्टेंस के केस में बताया, हमेशा क्या होगा, ड्रॉप इन पोटेंशियल। इंडक्टेंस के केस में भी हम ड्रॉप इन पोटेंशियल मानते हैं और कैपेसिटेंस के केस में भी क्या मानते हैं, ड्रॉप इन पोटेंशियल, ठीक है। तो इन तीनों के केस में हम ड्रॉप इन पोटेंशियल को ही एज्यूम करेंगे, उसके बाद में फर्दर प्रोसीड करेंगे, ठीक है। तो ये आपकी प्रॉपर्टी एक हो गई, ये प्रॉपर्टी आपकी, सॉरी, ये आपके स्टेप्स हो गए कुछ कुछ, ठीक है। अब यहां से हम इसकी इक्वेशन और लिख लेते हैं। तो पहले इक्वेशन में आपका स्टार्ट करेंगे कहां से, यहां से आपका, मान लीजिए आपने स्टार्टिंग की है यहां से इस पॉइंट से, ठीक है। <clears throat> तो देखो अब स्टार्टिंग की भी कई बार कई लड़कों को प्रॉब्लम रहती है या कई स्टूडेंट्स को आपको प्रॉब्लम आ जाती है कि स्टार्टिंग आपकी कहाँ से करें, क्यों ना हम यहाँ से स्टार्ट कर लें, रेजिस्टेंस से स्टार्ट कर सकते हो, क्यों ना हम यहाँ से स्टार्ट कर लें। तो हाँ, मैं आपको एक ही सजेशन दूंगा, आप हमेशा वहां से स्टार्ट करिए जहां पे आपकी जो ब्रांच है वो इंडिपेंडेंट हो। इंडिपेंडेंट का मतलब आपका क्या हुआ, देखो अब ये वाली जो ब्रांच है, जिस ब्रांच के अंदर आपका रेजिस्टेंस R1 है और यहाँ पे आपका क्या है, V1 है आपका, तो इन दोनों के अंदर आपका क्या है, रेजिस्टेंस R1 हुआ या फिर आपका V1 हुआ, ये आपकी इंडिपेंडेंट ब्रांच कहेंगे। और ये जो आपकी R2 वाली ब्रांच है ये कॉमन ब्रांच है आपकी फर्स्ट लूप के अंदर और थर्ड लूप के अंदर। सिमिलरली R3 वाली जो ब्रांच है ये भी आपकी कॉमन है फर्स्ट और सेकंड के अंदर। तो हम हमेशा वहां से स्टार्ट करते हैं जहां पे आपको इंडिपेंडेंट ब्रांच दिखाई दे, ठीक है। और इंडिपेंडेंट ब्रांच दिखाई देने के साथ साथ अगर वहां पे आपका कोई वोल्टेज सोर्स भी प्रेजेंट है तो हम हमेशा आपका कहां से स्टार्ट करेंगे, उस वोल्टेज सोर्स से स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले आपने क्या किया भाई, आपका जो करंट है, देखो मैंने आपको बताया इस डायरेक्शन में आपको एज्यूम करना है, तो बिल्कुल आप इसको इसी डायरेक्शन में ही एज्यूम करके रखिएगा, लेकिन यहां से आपका स्लाइटली थोड़ा सा इसको मॉडिफाई करके बनाते हैं। कैसे, इस तरीके से। देखो यहां से आपने क्या किया, इसको करंट को ऐसे कर दिया भाई, यहां से ऐसे आपका करंट आ रहा है, ठीक है। अभी भी आपकी डायरेक्शन तो सेम वही है, कौन सी, एंटी क्लॉकवाइज, सॉरी आपने क्लॉकवाइज ली थी तो क्लॉकवाइज ही डायरेक्शन है आपकी। तो आपने क्या किया, आपने यहां से स्टार्टिंग किया, मान लिया आपका करंट जो है वो आपका इस पॉइंट से आगे बढ़ रहा है, ठीक है, इस पॉइंट से आगे आपका करंट जा रहा है। कौन सा करंट है आपका, I one current है। तो यहां से जैसे आपका करंट यहां से यहां पे जाएगा तो हमें क्या पता है, हमें पता है या तो हम वोल्टेज लिखें या फिर आपका क्या लिखें, आई इंटू are का प्रोडक्ट लिखें, ठीक है। तो अगर कहीं पे वोल्टेज ना पता हो तो हम आई इंटू are का प्रोडक्ट लिखेंगे, और अगर कहीं पे हमें वोल्टेज डायरेक्टली पता हो तो हम डायरेक्टली आपका क्या बताएंगे, वहां पे वोल्टेज बताएंगे। तो देखो इसके अक्रॉस आपकी वोल्टेज कितनी है, इसके अक्रॉस आपकी वोल्टेज है V1। तो इसको हम कैसे लिखेंगे यहाँ पे सबसे पहले, और क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव से आपका आ रहा है, जैसे मैंने आपको बताया नेगेटिव का साइन, तो राइज इन पोटेंशियल हो रहा है, और यहाँ पे हम इसको लिखेंगे in loop first. First loop के अंदर आपको क्या करना है, in loop first, first loop के अंदर आपका क्या मिला कि जब जहां से आपने चलना शुरू किया, जैसे यहां से आपने चलना शुरू किया तो माइनस का V1 आपको मिला, सबसे पहले माइनस का V1, ठीक है। माइनस का क्यों मिला, क्योंकि मैंने आपको बताया आपको क्या एज्यूम करना है, अगर कहीं से नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ जा रहा है तो हम वहां पे जहां पे स्टार्टिंग पॉइंट आप, आपका आता है, जैसे नेगेटिव आपका आता है तो हम उसको लेते हैं नेगेटिव, ठीक है। तो माइनस का V1 आपने लिखा। फिर उसके बाद में अगला स्टेप, अब यहां से जैसे हम इससे आगे निकले, यहां से आपको कुछ भी नहीं मिला। फिर इसके बाद में आपको क्या नजर आया, एक रेजिस्टेंस नजर आया, ठीक है। देखो करंट तो लूप का है, लेकिन जा कहां पर रहा, ब्रांच के अंदर आपका जा रहा है, ठीक है। ये बात याद रखिएगा, ये करंट आपका ऐसे नहीं सिर्फ इसी इसके अंदर फ्लो कर रहा है, ये आपकी ब्रांच के थ्रू ऐसे आपने एज्यूम किया है। ये करंट आपने कहां से एज्यूम किया हुआ है, ब्रांच के थ्रू आपका एज्यूम किया हुआ है। तो माइनस का आपका क्या लिखेंगे, V1। इसके बाद में आपका क्या है, नेक्स्ट स्टेप आपका क्या है, यहां से जैसे आपका करंट बाहर एग्जिट करेगा, तो एग्जिट करने पे, सॉरी एंटर करेगा यहां से, तो जहां से भी एंटर करता है करंट वहीं पे आपका क्या आ जाता है, वही पॉजिटिव, और जहां से लीव करता है वहां पे क्या आ जाता है, नेगेटिव। तो पॉजिटिव और नेगेटिव यानी कि आपका क्या हो गया, ड्रॉप इन पोटेंशियल इस बार।
और ड्रॉप इन पोटेंशियल को आपने एज्यूम किया था क्या, पॉजिटिव। तो जहां से आपका पॉजिटिव आपका आएगा उसको हम लिखेंगे प्लस। क्या लिखेंगे आपका, प्लस। अब इसके बाद में यहां से करंट कितना है आपका, देखो यहां से करंट है आपका I one और यहां पे क्या है, आर वन है। क्योंकि हमें इसकी वोल्टेज नहीं पता, इसकी क्या नहीं पता है, वोल्टेज आपको नहीं पता है, तो इस वजह से हम इसके अंदर क्या लिखेंगे, I into are लिखेंगे। लेकिन कौन सा I into are, यहां से आपका करंट आ रहा है I one और इसका रेजिस्टेंस क्या है, आर वन, तो यहां से आपका लिखेंगे plus I one into R one, ठीक है। क्योंकि हमें वी के बारे में नहीं नॉलेज है तो हम I into are से भी काम चला सकते हैं, <clears throat> ठीक है। तो आपने लिखा माइनस का V one plus I one R one. अब इसके बाद में यहां से जाने के बाद में यहां से आपका करंट आगे बढ़ा और अब की बार आपका कहां पे है, इस डायरेक्शन के अंदर आपका बेंड हो गया, ठीक है। मतलब यहां से आपका चला करंट और यहां से इस डायरेक्शन के अंदर आप आ गए हो, ठीक है। अब इसके बाद में आपका कौन सा रेजिस्टेंस मिला, are to. तो फिर उसके बाद में आपका लिखेंगे, अब देखो याद रखिए करंट आपका हमेशा जहां से भी एंटर करेगा वहां पे पॉजिटिव होगा और जहां से लीव करेगा वहां पे आपका नेगेटिव होगा, ठीक है। जहां से एंटर वहां पे पॉजिटिव और जहां से लीव करेगा वहां पे नेगेटिव, ठीक है। तो यहां पे तो जब भी आपका करंट पॉजिटिव से एंटर करेगा और नेगेटिव से लीव करेगा रेजिस्टेंस, इंडक्टेंस और कैपेसिटेंस के केस में, तो इसका मतलब हमेशा हम वहां पे क्या लेंगे, पॉजिटिव का साइन लेंगे। तो यहां पे आपने क्या लिया, पॉजिटिव। फिर उसके बाद में क्या लिखा, are to. भाई आपका कौन सा रेजिस्टेंस आ गया है, are to. अब करंट की आपकी इंफॉर्मेशन देख लेते हैं। तो यहां से देखो आप, मैंने आपको बताया आप कौन से लूप के अंदर हो, आप हो फर्स्ट लूप के अंदर, यानी कि आप हो इस लूप के अंदर, ठीक है। तो यहां से आपका are to, आपका रेजिस्टेंस के अक्रॉस आपका क्या है, आपका यहां पे दो करंट है। कैसे, क्योंकि are to जो रेजिस्टेंस है वो आपका कॉमन है। Are to resistance आपका क्या है यहाँ पे, कॉमन रेजिस्टेंस है, ठीक है। तो कॉमन के अंदर आपको करना क्या है, देखो कई बार कंफ्यूजन हो जाती है कि कैसे करें इसको, तो ये आपका इंपॉर्टेंट है क्या कि यहां से आपका इस डायरेक्शन में चले और आप इस डायरेक्शन में घूम गए, यानी कि आप घूमे हो करंट I one की डायरेक्शन में, लेकिन जैसे हम यहां से आपका आगे बढ़े हमने देखा कि are to के अक्रॉस तो एक ब्रांच और से भी आपका करंट आ रहा है। कौन सा करंट आ रहा है, I three, क्योंकि ये भी आपका लूप करंट है, ठीक है। तो यहां से हम इसमें लिखेंगे भाई I one इस डायरेक्शन के अंदर जा रहा है और I three आपका इस डायरेक्शन के अंदर जा रहा है, दोनों आपके अपोजिट डायरेक्शन के अंदर हैं। तो इसको हम लिखेंगे I one minus I three. इसको हम क्या लिखेंगे, I one minus I three. क्यों? क्योंकि दोनों अपोजिट करंट है। अगर दोनों सेम होते, अगर ये ऐसे होता, भाई देखो are to आपका यहां पे ऐसे है, if R two is like this, आप चल रहे हो इस लूप के अंदर इस डायरेक्शन में, यानी कि I one की डायरेक्शन है, ठीक है। आप चल रहे हो मतलब करंट की डायरेक्शन में आप खुद हो, ठीक है। तो यहां से आप चल रहे हो I one की डायरेक्शन में और दूसरा जो करंट है वो भी आपका इस डायरेक्शन में आ रहा है, ये करंट है आपका I three. तब हम उसको लिखते हैं R two I one plus I three. आप इसको क्या लिखते, R two into I one plus I three, ठीक है। ये आपका आ जाता किसके अक्रॉस, are to के अक्रॉस, <coughs> ठीक है। <coughs> अब क्योंकि आपने अपोजिट में एज्यूम किया हुआ है इसलिए हमने क्या लिख दिया यहाँ पे, माइनस का साइन आपका दे दिया है, ठीक है।
अब इसके बाद में नेक्स्ट अगले बार, अब यहाँ से आपको क्या करना है, देखो लूप से बाहर नहीं जाना है, आपको क्या करना है, कईयों को आपका कंफ्यूजन हो जाती है कि भाई आपका करें क्या, तो आपको जब एक लूप आपने एज्यूम किया, यानी कि ये वाला लूप आपका एज्यूम किया हुआ है, तो आपको इसी लूप के अंदर रहना है जब तक कि इसकी सारी की सारी वोल्टेज की इक्वेशन ना लिख दी जाए, क्योंकि आपको क्या लगाना है, KVL लगाना है, और कहां पे लगाना है, लूप के अंदर लगाना है, और आपको दिखाना है कि इन सभी का सम क्या होगा, जीरो। तो जब तक कि आप वापस घूमते घूमते इस पोजीशन तक ना आ जाओ तब तक आपको क्या करना है, इस लूप को छोड़ना नहीं है, यानी कि इसी लूप के अंदर आपको सारे की सारी चलते रहना है, ठीक है। तो अब देखो इसके अंदर आपने क्या लिखा, तीन एलिमेंट आपके आ चुके हैं, पहला, दूसरा और तीसरा। अब आप यहां से इस डायरेक्शन में मुड़ गए, यानी कि आपको क्या करना है, अब आना आपको इस ब्रांच के अंदर, नीचे वाली ब्रांच में, ठीक है। तो नीचे वाली ब्रांच में जब आप आओगे तो आपको मिलेगा रेजिस्टेंस कौन सा, आर थ्री. तो आपको कौन सा मिल रेजिस्टेंस मिला, प्लस आर थ्री, प्लस तो आपको लगाना ही है रेजिस्टेंस के केस में, ठीक है। तो प्लस आर थ्री आपने लिखा। अब यहां से आप किस डायरेक्शन में हो भाई, I one direction में हो, आई टू करंट आपका इसी डायरेक्शन के अंदर है। देखो यहां से आपका करंट आ रहा है आई टू, यहां से आपका इस डायरेक्शन में आपने क्या किया, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन एज्यूम कर लिया। तो इस बार हम इसको लिखेंगे R three into I one plus I two, ठीक है। कौन सा लिखेंगे, प्लस आई टू। तो ये आपको पता चला, यहां से आपका इस डायरेक्शन में आए तो दोनों की डायरेक्शन क्या है, नीचे की तरफ है, तो इसलिए आपने क्या लिखा, I one plus I two. ये वाला केस आपका बन गया भाई। यहाँ पे आपका रेजिस्टेंस बस इतना चेंज है, ये आर थ्री है, यहाँ पे करंट आपका आई टू है, तो इसको हम क्या लिखेंगे, R three I one plus I two, वही आपने यहाँ पे लिख दिया है। अब इसके बाद में आगे बढ़े तो आपको क्या मिला, एक वोल्टेज सोर्स मिल गया, और इस सोर्स के अंदर आपका क्या है, यहां से आपका पॉजिटिव सेंटर कर रहा है और नेगेटिव से लीव कर रहा है, यानी कि ड्रॉप इन पोटेंशियल आपका हो रहा है, ठीक है। पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ हम चल रहे हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ, ड्रॉप इन पोटेंशियल। और ड्रॉप इन पोटेंशियल को हम क्या लेते आए हैं, आपका पॉजिटिव लेते आए हैं। तो प्लस का आपका क्या लिखेंगे, प्लस का we to, और फिर उसके बाद में देखते हैं, इसके बाद में यहां से आपका चले और यहां पे वापस आ गए, यानी कि फिर उसके बाद में बीच में आपका कोई भी रेजिस्टेंस या फिर कोई और एलिमेंट नहीं मिला। तो इसका मतलब पूरी इक्वेशन आपने कंप्लीट कर दी एक लूप की, और इसको किसके बराबर रखना आपको, जीरो के बराबर। यही आपका क्या बताता है, KVL आपका बताता है इसी के बारे में, ठीक है। तो ये मैंने आपको एक एक करके बताया। सबसे पहले V1 से आपने स्टार्ट किया था, तो यहां से आपका चले। फिर रेजिस्टेंस के केस में आपको क्या करना है, आपको रेजिस्टेंस के केस में हमेशा जहां से करंट एंटर करेगा वहां पे पॉजिटिव, और जहां से लीव करेगा वहां पे नेगेटिव आपका लेंगे, यानी कि प्लस माइनस की वहां पे कंफ्यूजन ही नहीं रहती है, तो हमेशा प्लस लेंगे। फिर अकॉर्डिंग टू करंट, करंट के अकॉर्डिंग हम यहां पे आपका क्या करेंगे, माइनस और प्लस का साइन आपका लेते हैं। ये मैंने आपको बताया इन लूप फर्स्ट के अंदर। अब हम इसके अंदर आपका ट्राई करते हैं सेकंड लूप के अंदर। सेकंड लूप में जाने से पहले हम इन सभी इक्वेशन को आपका खोल के ओपन करके आपका लिख लेते हैं। तो, तो देखो यहां पे आपका क्या आएगा, यहां पे आपका आएगा I one आपका कहां पे है, एक तो यहां पे है, एक इसके साथ में है, इसको खोलेंगे जब, और एक इसके साथ में है, ठीक है।
तो देखो I one into R one plus, फिर उसके बाद में आपका क्या है, I one कहां कहां है, आर वन के साथ में है, फिर are to के साथ में है और प्लस वाला है आपका, जब इसको ओपन करेंगे तो प्लस आएगा, और यहां पे आपका क्या है, प्लस का आर थ्री। तो I one into R one plus R two plus R three. फिर इसके बाद में आपका I two current, I two current किसके साथ में, आर थ्री के साथ में। तो यहां पे आपका लिखेंगे I two into R three. फिर उसके बाद में क्या है, I three कहां पे है, I three यहां पे है, I three किसके साथ में है, माइनस का I three into R two के साथ में। This is equal to, ये किसके बराबर रहेगा भाई, ये आपका बराबर रहेगा we one minus का we to के बराबर, ठीक है। ये we one आपका इस तरफ में आएगा तो ये आपका पॉजिटिव हो जाएगा, we to इस तरफ में आएगा तो नेगेटिव आ जाएगा, तो हम इसको बोलेंगे we one minus का we to, ठीक है। तो ये तो आपका हो गया इन लूप फर्स्ट। अब हम इसमें देखेंगे इन लूप सेकेंड। अब आपका चलते हैं भाई कहां पे, लूप सेकेंड के अंदर, ठीक है। सेकेंड लूप के अंदर आपका क्या आएगा, तो देखो सेकेंड लूप के अंदर फिर से हम वही करेंगे जो आपने पहले स्टेप्स के अंदर किया। क्या कि हम जो स्टार्टिंग करेंगे वो स्टार्टिंग आपकी होगी कहां से, वो स्टार्टिंग आपकी होगी इंडिपेंडेंट ब्रांच की इस पॉइंट से, और क्योंकि करंट आपका इस डायरेक्शन में आ रहा है तो यहां से हम ऐसे चलेंगे। तो इस करंट को आपका फिर से बनाएंगे, इस करंट को आपका फिर से बना लेते हैं भाई, ठीक है। ये आपने वोल्टेज यहां से इसको लिखते हैं we to, और यहां से आपने क्या किया, इसको इस डायरेक्शन में एज्यूम कर लिया है, ठीक है। यहां से ऐसे इस तरीके से आपका करंट जा रहा है। तो देखो जैसे ही आप इस पॉइंट से चले, यानी कि करंट की डायरेक्शन में चले, तो आपको पता है करंट यहाँ पे कितना है, आई टू करंट है इस लूप का। तो अब I one को भूल जाइए, I one तो आपका पहले लूप का करंट था। अब हम आ गए दूसरे लूप के अंदर, तो दूसरे लूप का करंट कितना है, आई टू। तो इस बार मोस्ट ऑफ द इक्वेशन आपकी किसके साथ में लिखी जाएगी, आई टू के साथ में लिखी जाएगी, ठीक है। तो देखो यहां से हम चले, यहां से आपको क्या मिला सबसे पहले आर फाइव, और मैंने आपको बताया जब भी रेजिस्टेंस आपका आएगा तो जहां से भी करंट एंटर करेगा वहां पे पॉजिटिव लेंगे, और जहां से लीव करेगा वहां पे क्या लेंगे, नेगेटिव आपका लेंगे, ठीक है। तो आपने क्या लिखा यहाँ पे, यहाँ पे आपने पॉजिटिव लिखा है और यहाँ पे नेगेटिव लिखा है। तो सबसे पहले आपका क्या आएगा यहाँ से, सबसे पहले हम इसको लिखेंगे plus I two into R five, ठीक है। यहां पे आपका क्या है, this is are five, और करंट आपका कितना है, आई टू है आपका, ठीक है। तो आई टू इंटू क्या हो जाएगा, आर फाइव आपका आ जाएगा, ठीक है। तो यहां से फिर उसके बाद में आपका क्या है, प्लस, प्लस तो लिखना ही आपको। फिर ये वाला एलिमेंट आपका आ गया, क्योंकि आप चले यहां से और फिर यहां पे इस डायरेक्शन में, तो इस डायरेक्शन के अंदर आए, आपको मिला आर फोर का एलिमेंट। आपको कौन सा एलिमेंट मिला, आर फोर एलिमेंट मिला। अब आर फोर के अंदर अगर हम देखें तो करंट आपका यहां से इस तरीके से एंटर कर रहा है और I three current भी आपका ऊपर से आ रहा है, क्योंकि ये कॉमन एलिमेंट है, तो दोनों की डायरेक्शन क्योंकि सेम है, दोनों की डायरेक्शन सेम होगी तो बीच में प्लस का साइन आ जाएगा। तो यहां से आपका क्या लिखेंगे, आर फोर, आर फोर और आर फोर क्योंकि कॉमन है तो यहाँ पे आपका लिखेंगे भाई यहाँ पे करंट आपका आई टू आ रहा है और यहाँ से आपका करंट आ रहा है I three, तो दोनों करंट आपके एक ही डायरेक्शन में है, ऐड हो जाएंगे I two plus I three.
ठीक है। तो अगर दोनों करंट आपके सेम डायरेक्शन में है तो ऐड होंगे और दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है तो आपके माइनस हो जाएंगे। फिर उसके बाद में यहां से आर फोर से निकलने के बाद में आप आए नीचे की तरफ इस ब्रांच में, यहां पे आपने देखा आर थ्री है आपका, तो प्लस का आपका क्या लिखेंगे आर थ्री, और यहां पे आपका क्या हो जाएगा भाई इस डायरेक्शन के अंदर, इस डायरेक्शन के अंदर आपका होगा, क्योंकि I one की डायरेक्शन भी यही है और आई टू की डायरेक्शन भी यही है, तो इसको हम लिखेंगे I one plus I two, ठीक है। और फिर आपका नीचे की तरफ में आपका क्या है we to है आपका, तो इसको लिखेंगे प्लस का V two, this is equal to zero, ठीक है। ये आपकी इक्वेशन हो जाएगी। क्यों इक्वल टू जीरो? क्योंकि we to से लेके यहां तक आपका कोई भी एलिमेंट नहीं है, तो इसको लिखेंगे प्लस का we to. क्यों प्लस का we to? क्योंकि यहां पे आपका क्या हो रहा है, प्लस से माइनस की तरफ जा रहे हैं, यानी कि ड्रॉप इन पोटेंशियल, ठीक है। और ड्रॉप इन पोटेंशियल का मतलब जहां से आपका स्टार्टिंग होती है, यानी कि प्लस से स्टार्टिंग हो रही है, तो प्लस को हम यहाँ पे एज it is लिख देते हैं। <clears throat> तो ये था आपका किसके अंदर, लूप सेकंड के अंदर। अब इस इक्वेशन को हम ओपन करके लिखते हैं, यहां से आपको क्या मिलेगा सबसे पहले, क्योंकि यहां पे आपने I one लिखा हुआ है तो इस बार भी हम सबसे पहले I one को ही लिखेंगे। तो I one के साथ में आपका क्या है इस बार I R three, तो यहाँ पे आपकी इक्वेशन हो जाएगी I one into R three plus फिर आपका क्या है आई टू। अब देखो आई टू हर जगह आपका पॉजिटिव में है, तो इसका मतलब यहां से आपका क्या लिखेंगे I two into R five plus R four plus R three, ठीक है। ये आपके तीनों एलिमेंट इस तरीके से भी आप चेक कर सकते हो भाई। सेकंड जो लूप था आपका यानी कि आई टू करंट वाला, उसके अंदर आर फाइव था, आर फोर था, आर थ्री था, तो इन तीनों को आपने ऐड करके लिख दिया है, ठीक है। फिर उसके बाद में आपका नेक्स्ट क्या आएगा, प्लस नेक्स्ट आपका आई टू इंटू this, फिर उसके बाद में नेक्स्ट आपका क्या है I three के बारे में। I three कहां से किसके साथ में, आर फोर के साथ में है, तो इसको लिखेंगे प्लस का I three into R four, और क्योंकि उस तरफ जाएगा तो इस बार आपका हो जाएगा माइनस का we to, minus का क्या हो जाएगा we to, ठीक है। तो ये आपकी इक्वेशन आ जाएगी। So this is equation number first, this is equation number second, ठीक है। फिर उसके बाद में in loop third, third loop के अंदर आपका क्या आएगा, in loop third, third loop के अंदर आपका क्या आएगा, तो थर्ड लूप के अंदर आपका देखें तो ऊपर वाला लूप एक और बची आपका, यहां से आपका मैंने आपको बताया कहां से स्टार्टिंग करनी, इंडिपेंडेंट से। डायरेक्शन करंट की क्या है, ये वाली है, तो यहां से आपकी स्टार्टिंग करेंगे, ठीक है। यहां से आपका चलेंगे इस तरफ में, तो जहां से एंटर करेगा वहां पॉजिटिव और जहां से लीव करेगा वहां पे नेगेटिव। तो यहां से आपका क्या लिखेंगे भाई, I three into R six, I three into R six, सबसे पहले ऊपर वाली branch I three into R six. फिर उसके बाद में यहां से चले हम इस डायरेक्शन में और यहां से आपका एंटर किए आर फोर के अंदर। आर फोर के अंदर जैसे एंटर किए तो आर फोर के अंदर हम इस डायरेक्शन से एंटर किए, इसी डायरेक्शन से एक और करंट भी आ रहा है, कौन सा करंट है वो आई टू। तो यहां से हम इसको क्या लिखेंगे I two into, sorry I two plus I three, और ये दोनों किसके अंदर एंटर कर रहे हैं, ये दोनों एंटर कर रहे हैं आपके कौन सी ब्रांच में, आर फोर के अंदर, ठीक है। फिर उसके बाद में नेक्स्ट प्लस, अब की बार यहां से चले हम, यहां से आपका आगे बढ़े और यहाँ पे आपका पहुँच गया। देखो लूप नहीं छोड़ना आपको, याद रखिए, ये नहीं कि यहाँ से फिर आप ऐसे एंटर कर गए, यहाँ से इसी के अंदर आपको चलना है, ऊपर वाले लूप के अंदर, यानी कि इसी तरीके से आपको चलते रहना है बस, ठीक है। तो यहाँ से आप एंटर किए, आगे बढ़े, are to आपका आ गया। तो अब are to के अंदर आपका देखो, are to के अंदर आपका क्या है, ये आपका इंपॉर्टेंट स्टेप है यहाँ पे पूरी इसके अंदर। इसको फिर से आपका करेंगे इसी इक्वेशन को, और वहाँ पे करंट को हम अपोजिट अपोजिट डायरेक्शन से आपका एज्यूम करेंगे, फिर इसको सोल्व आउट करके देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। पहले इसको खत्म कर लेते हैं। तो यहाँ से आपका क्या हुआ, प्लस का are two into, अब are to के साथ में आपका क्या क्या है, देखो are to के अंदर करंट आपका इस डायरेक्शन से एंटर किया, ये वाला करंट अपोजिट में आ रहा था, तो जहाँ से हम चल रहे हैं उसको हम लेंगे पॉजिटिव, क्योंकि आपने पॉजिटिव पहले से लिख दिया है। तो हम कहाँ पे चल रहे हैं अब इस बार I three के अंदर चल रहे हैं। आपका कहाँ पे चल रहे हो भाई, I three के अंदर आपका चल रहे हो, ठीक है। और इसके अपोजिट में आपका क्या है, देखो ये वाली ब्रांच कुछ इस तरीके से नजर आ रही है आपको, यहाँ से आपका क्या है, यहाँ से ये आपका रेजिस्टेंस are to है, ठीक है। इस डायरेक्शन से आपका करंट आ रहा है कौन सा, I three, और इस डायरेक्शन से करंट आ रहा है I one, ठीक है। तो अब यहाँ पे कंफ्यूजन ये हो जाती है कि क्या I three को पॉजिटिव ले या फिर I one को पॉजिटिव ले। तो देखो क्योंकि हम कौन से लूप के अंदर हैं, लूप थर्ड के अंदर हैं, और थर्ड लूप का करंट क्या है, I three है आपका, ठीक है, I three है। तो I three जहाँ पे होगा वहाँ पे हम पॉजिटिव लेंगे। आप ये समझिए कि जैसे मान लीजिए आप अपने घर पे हो, आप अपने घर पे कुछ भी करो, कंफर्टेबल होते हो आप, ठीक है। आपको कुछ भी, जैसे आपको अपने घर पे रहना पसंद है, आपको घर पे टीवी देखना पसंद है, आप अपनी मर्जी से चैनल लगा सकते हो, ठीक है, आप कोई भी मूवी देख सकते हो जो भी आप चाहो, ठीक है। लेकिन अगर आप दूसरे के घर पे गए, लेकिन आप कहाँ पे गए, दूसरे के घर पे, तो दूसरे घर पे जाते ही थोड़ा थोड़ा डिस्कम्फर्ट आपको फील होना शुरू हो जाता है कि ना तो आप रेगुलर मूवी देख पा रहे हो, ना आप कंप्लीटली रेस्ट कर पा रहे हो, ना कोई अदर वर्क आप जैसे आप घर पे करते थे वो आप रेगुलर कर पा रहे हो, ठीक है। तो ये सारी कंडीशन आपको देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो अब देखो वहीं पे सेम इसी तरीके से आपका ये दोनों करंट भी हैं। कैसे भाई, जो आपका I three current था वो आपका किसका है, ये इस लूप का करंट है, इस घर का करंट है। तो ये करंट आपका बोलेगा जी अगर मैं मेरे घर में एनालिसिस हो रही है तो मैं यहाँ पे क्या रहूँगा, पॉजिटिव रहूँगा, ठीक है। सिमिलरली अगर हम I one के अंदर आपका रहते, यानी कि लूप फर्स्ट के अंदर आपका रहते, तो करंट I one आपका ये बात बोलता कि यहाँ पे अगर एनालिसिस हो रही है लूप फर्स्ट के अंदर तो मैं पॉजिटिव रहूँगा। यही सेम कंडीशन आपको देखने को मिलेगी, अभी मैं आपको बताता हूँ। तो फिलहाल के लिए आपको समझ में आया होगा कि जहाँ पे आपका जिस लूप के अंदर हम काम कर रहे हैं थर्ड के अंदर, उसका करंट को हम लेंगे पॉजिटिव और दूसरे को लेंगे नेगेटिव। तो I three minus I one, और यहाँ से वापस हम यहाँ तक पहुँच जाते हैं, तो this is equal to zero. तो देखो इन दोनों की आपकी कंडीशन क्या है। मान लीजिए दो दोस्त हैं, कौन कौन से, एक दोस्त है आपका I one और एक दोस्त है आपका I three, ठीक है। जब I three I one के घर पे जाता है, जब I three I one के घर पे जाता है तो I one dominate करता है, ठीक है। जब इसके घर पे जाएँगे तो I one dominate करेगा, तब हम लिखेंगे I one minus I three, ठीक है। और जब ये I one I three के घर पे जाता है, ठीक है, ये I one I three के घर के अंदर जाता है, तो यहाँ पे I three बोलेगा कि जी वहाँ पे तो आप डोमिनेट कर रहे थे और अब मैं डोमिनेट करूँगा, ठीक है। तो यहाँ से आपका क्या होगा, यहाँ से इसको लिखेंगे हम I three minus I one.
I three minus I one, क्योंकि ये आपका क्या है, डोमिनेटिंग नेचर का है, तो I three minus I one. Similarly condition यहां पे भी है, देखो एक ये इससे चेक करो और एक इसको चेक करो, क्योंकि ये पहले इस लूप के अंदर था, ठीक है, पहले हम लूप फर्स्ट के अंदर थे, तो आपने लिखा यहां पे I one minus का I three, same यही कंडीशन, ठीक है। फिर आप लूप आ गए किसके अंदर, थर्ड के अंदर, तो आपने लिखा I three minus I one, ठीक है। तो ये दोनों कंडीशन आपकी इस तरीके से होती हैं, आपको पता चला होगा जिस लूप के अंदर होते हैं उस लूप का करंट हम पॉजिटिव लेते हैं, अपोजिट वाले करंट को फिर उसके अकॉर्डिंग आपका लिखते हैं। जैसे यहाँ पे आपका I three plus I two है तो सेम आपने लिखा है, ठीक है। तो करंट के डायरेक्शन के अकॉर्डिंग आप इक्वेशन को चेंज कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। इन लूप सेकंड आपने देखा, इन लूप फर्स्ट आपने देखा, और अब थर्ड लूप के अंदर आपने क्या किया, इस इक्वेशन को मॉडिफाई करके लिखते हैं। तो क्योंकि हम पहले I one को लिखते हैं तो यहां पे भी पहले क्या लिखेंगे, I one, तो इसके लिखेंगे माइनस का I one into R two plus I two के साथ में आपका क्या है, आर फोर है, plus I two into R four, और I three के साथ में आपका क्या क्या है, देखो कहां कहां पे है, I three R six, R two और आर फोर के अंदर, plus I three I three R two plus R four plus R six, this is equal to zero. तो तीन इक्वेशन आपके पास में आ गई हैं और तीन आपके अननोन हैं। कौन कौन से अननोन है, जो आपने एज्यूम किए हैं। क्या क्या एज्यूम किया आपने, आपने एज्यूम किया I one, आपने एज्यूम किया आई टू और आपने एज्यूम किया I three. तो इन तीनों इक्वेशन को आपका सोल्व आउट कर लेंगे और यहां से I one, I to और I three की वैल्यू हम ऑब्टेन कर सकते हैं। तो ये था आपका KVL, आपका एक एनालिसिस है KVL की, जब आपने करंट को किसी भी डायरेक्शन के अंदर एज्यूम कर लिया है, ठीक है। अब हम यहां से इसका दूसरा जो लॉ है नेक्स्ट लेक्चर के अंदर आपका कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी क्या कहती है उस चीज को भी देखेंगे। और यहां से अगर आपकी डायरेक्शन में, अ, पलटी हो जाए, जैसे इस तरीके से आपका, मैंने आपको अभी इस डायरेक्शन से बता दिया, अगर दूसरे तरीके से देखें तो आपका क्या आएगा वो हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर देखेंगे। Thank you, thank you so much.